आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। जन्माष्टमी की आपको ढेर सारी शुभकामनाएं दोस्तों। आज भगवान कृष्ण का बर्थडे है, जन्मदिन है। भगवान कृष्ण जो हम सबकी ताकत है, हरे कृष्ण हरे राम, इनका जप करने से आपके सारे दुख खत्म हो सकते हैं। आप भगवान की तरफ जा सकते हैं, आपको मोक्ष मिल सकती है। जो प्योर हार्टेड हैं, जो सच्चे मन से कृष्ण को पुकारता है, भगवान कृष्ण हमेशा उनका साथ देते हैं। भगवान कृष्ण एक आम जीवन को रिप्रेजेंट करता है। भगवान कृष्ण ने धर्म की उत्पत्ति के लिए, धर्म की स्थापना के लिए सब कुछ किया, लेकिन धर्म स्थापित होना चाहिए। उन्होंने छल भी किया, उन्होंने झूठ भी बोला, उन्होंने प्यार भी किया। भगवान कृष्ण से ज्यादा तो कोई प्यार कर ही नहीं सकता था। अर्जुन, क्या था ना कि महाभारत में अर्जुन जो है, तो जब महाभारत चल रहा था, अठारह दिन तक युद्ध चला था। भागवत गीता मैं कर ही रहा हूं, महाभारत में भी कितने सारे लेसन्स लिए हैं, तो भागवत गीता पे आज भी मैं नौवां अध्याय आज मैं कंप्लीट करूंगा। तो अर्जुन जो है, भगवान कृष्ण बोल रहे थे कि अर्जुन तुम कुछ करते क्यों नहीं हो, तुम इतने ज्यादा बेफिक्र कैसे हो? अर्जुन क्योंकि जब भी युद्ध लड़के आते थे आराम से सो जाते। तो भगवान कृष्ण को बता रहे थे कि तुम कुछ करते क्यों नहीं हो? तो अर्जुन बोलते थे, अरे जब आप मेरे साथ हो तो आप सब देख लोगे ना, मैं इतनी क्यों टेंशन लूं, मैं बस काम करूंगा, योजनाएं बनाना आपका काम है। तो भगवान कृष्ण ही हमारे जीवन की योजनाएं बनाते हैं, याद रखना। हमारा काम है सिर्फ काम करना, कर्म करना। तो जिसके साथ भगवान कृष्ण है और सबके साथ भगवान कृष्ण है, बस अपने दिल को अच्छा करिए, भगवान कृष्ण आपका और साथ देंगे। तो जन्माष्टमी की आपको हार्दिक ढेर सारी शुभकामनाएं। तो हम टेन लेसन्स की बात करेंगे। भगवान राम पे भी मैंने लेक्चर लिया था, लीडरशिप लेसन्स उनसे बताए थे। भगवान कृष्ण की बात करेंगे। अब कृष्ण की कहानी बहुत ही ज्यादा लंबी है, तो हम भगवान कृष्ण की कहानी तो किसी और लेक्चर में करेंगे। देखिए, भगवान कृष्ण की कहानी की बात करें, मैं थोड़ा आपको बताता हूं कि भगवान कृष्ण विष्णु के अवतार थे, है कि नहीं? भगवान कृष्ण जो हैं वो विष्णु के अवतार थे। भगवान विष्णु स्वयं, भगवान विष्णु के दस अवतार थे ना, दसवां अवतार अब जन्म लेगा। Four is to three is to two is to one के रेशियो में, सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग और कलयुग। द्वापर युग में ही भगवान कृष्ण आए। तो भगवान कृष्ण की बात करें तो कंस था मथुरा का राजा, बड़ा निर्दयी राजा, लोगों पे, अपनी अपनी प्रजा पे बहुत ही अत्याचार करता था। कंस के पहले उग्रसेन थे, जो कि कंस के पिता थे। तो उग्रसेन को बंदी बना के कंस राजा बन गया था मथुरा का। अब इनकी बहन थी, चचेरी बहन थी वास, देवकी। तो देवकी से कंस बहुत प्यार करता था। उनका विवाह हुआ था, देवकी का जो विवाह हुआ था वो हुआ था वासुदेव से। तो अब क्या हुआ था कि विवाह के बाद अपने रथ पे कंस वासुदेव और देवकी को ले जा रहा था, ससुराल जा रही थी देवकी। लेकिन एकदम से आकाशवाणी होती है कि एक कंस इतना ज्यादा परेशान, इतना ज्यादा खुश ना हो, क्योंकि बहुत जल्द तुम परेशान होने वाले हो। देवकी और वासुदेव का आठवां पुत्र ही तुम्हारे काल का कारण बनेगा। अरे बस खत्म, वध कर देगा, तुमको मार देगा। कंस का माथा ठनक गया। कंस ने देवकी और वासुदेव को कारागार में बंद कर दिया। सात पुत्र हुए, सातों के सातों को कंस ने बुरी तरीके से मार दिया। लेकिन आठवां पुत्र, आठवां, आठवें पुत्र थे भगवान श्री कृष्ण। श्री कृष्ण से के पैदा होने से पहले जब श्री कृष्ण अवतरित होने वाले थे, भगवान विष्णु स्वयं आए वैकुंठ से और वासुदेव को बताया कि मैं स्वयं देवकी की कोख से जन्म लूंगा और तुम मुझे नंद के यहां, यशोदा के यहां छोड़ आना और वहां पे उनको एक बेटी हुई है, उनसे रिप्लेस कर देना मुझे। जो बेटी थी वो सिर्फ और सिर्फ माया थी। ये सब प्रकृति का रचा हुआ खेल था जो कि कंस की मृत्यु चाहता था, क्योंकि कंस का पाप अब भर चुके थे, उसके पाप अब पूरे हो गए थे, उसका पाप का घड़ा पूरा हो गया। तो ऐसे में भगवान कृष्ण का जन्म होता है और उसके बाद जैसे ही भगवान कृष्ण अवतरित हुए, सारी बेड़ियां अपने आप खुल गई। जो कारागार में गार्ड्स थे सब के सब सो गए, सारे दरवाजे अपने आप खुल गए। वासुदेव ने टोकरी ली, कृष्ण को उस टोकरी में रखा और अपने सर पे लेके वो चल दिए। लेकिन बीच में यमुना नदी थी। अब यमुना के अंदर था शेषनाग। यमुना नदी को कैसे पार करे, बहुत तूफानी रात थी, लेकिन यमुना भी श्री कृष्ण के उनको बस स्पर्श करना चाहती थी। अपने आप यमुना ने रास्ता बना दिया कि अरे भगवान स्वयं पधारे हैं। और उसके बाद हम ये देखते हैं कि वासुदेव ने जो पुत्र हैं, जो नंद के यहां पुत्री थी, उनसे बदल दिया, भगवान कृष्ण को रखा है नंद के यहां, और उसके बाद उस पुत्री को वापस लिया। तो कंस को पता चला रे तो पुत्री हुई है, लेकिन एकदम से वो थी दुर्गा मां, अवतरित होती हैं और उसके बाद कंस को बोलती कि बेटा तुम्हारा बस टाइम आ गया है, तुम गए काम से, बस अब अपना बोरिया बिस्तर बांध लो और निकलो, हो गया तुम्हारा काम खत्म। अब भगवान कृष्ण को मारने के लिए कंस ने तरीके तरीके के राक्षसों को भेजे, बहुत सारे राक्षसों को भेजे, लेकिन भगवान कृष्ण तो स्वयं भगवान है ना, उनको कौन मार सकता है। और अल्टीमेटली कंस का वध करके श्री कृष्ण मथुरा के राजा बने। ओके, तो भगवान श्री कृष्ण की कहानी बहुत लंबी है, बहुत सारी लीलाएं हैं, हम बात करेंगे भगवान श्री कृष्ण की कहानी के बारे में, लेकिन किसी और लेक्चर में। फिलहाल जो पहला लेसन भगवान श्री कृष्ण देते हैं, जिसको प्यार करते हो उसे कभी भी मत छोड़ो। ये बहुत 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 बड़ी सीख है। याद रखना कि अपने पैशन को कभी भी मत छोड़ो। कॉर्पोरेट लाइफ के लिए भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। हम लोग करते क्या है, हम लोग हम लोग का प्यार किसी और से होता है लेकिन शादी किसी और से हो जाती है। अक्सर ऐसा होता है। भगवान श्री कृष्ण के साथ भी हुआ, लेकिन उन्होंने प्यार को कभी नहीं छोड़ा। उनका सबसे बड़ा प्यार था उनकी बांसुरी। चाहे जितनी भी प्रॉब्लम हो, युद्ध भी चल रहा वो बांसुरी बजाते थे। और जब वो बांसुरी बजाते थे, अरे दुश्मन भी सरेंडर कर देता था। वैसे भी बांसुरी बड़ी मधुर होती है। जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं उसमें सबसे मधुर आवाज होती है बांसुरी की। जब वो कानों में पड़ती है ना, आहा, मजा ही आ जाता है। तो भगवान श्री कृष्ण जब बांसुरी बजाते थे ना, एकदम यूनिवर्स ठहर सा जाता था। वो कॉस्मिक आवाज जो निकलती थी ना, पूरी एनर्जी, सबकी एनर्जी अलाइन हो जाती थी और लोग सारे दुख भूल के भगवान श्री कृष्ण में ही लीन हो जाते थे। तो भगवान श्री कृष्ण बांसुरी के लिए उनका बहुत प्रेम था। और यही बेटा बता रहा हूं, अगर तुम कोई भी चीज बहुत ज्यादा प्यार करते हो तो उसको छोड़ो नहीं। हाँ, याद रखना कि अगर वो प्यार टॉक्सिक है तब अलग बात है, लेकिन जिसको तुम क्रेव करते हो हमेशा उसके साथ लगे रहो, वो एक ना एक दिन तुमको जरूर मिलेगी। ओके, सेकेंड लेसन देखो, ये एक बड़ी चीज है, ये जापानीज फिलोसफी में भी आपको मिलता है। भगवान श्री कृष्ण बताते हैं कि हमेशा प्रेजेंट में ही रहो। अगर खाना खा रहे हो तो बस खाओ, गाना सुन रहे हो तो बस सुनो। फ्यूचर की चिंता करनी चाहिए, लेकिन जो इंसान कॉन्शियस रहता है, ये गीता में भी बताया है, भगवत गीता में भी तीसरे चौथे अध्याय पे इसमें बहुत ज्यादा फोकस किया कि जो कॉन्शियस रहता है, जिसकी चेतना जगी रहती है, वो ना भूत में जीता है ना भविष्य में जीता है, वो प्रेजेंट में जीता है। भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण बार बार एक चीज बताते हैं कि अवेयर रहो, तुमको अवेयर रहना बहुत ज्यादा जरूरी है। और जो इंसान अवेयर है वो निश्चित ही अपने जीवन को जीत लेगा। तो हमेशा अपने प्रेजेंट में, अपने वर्तमान में जिए, क्योंकि यही वर्तमान आपके भविष्य को डिसाइड करेगा। वर्तमान में आप बढ़िया, आपको पता ही नहीं है कल क्या होगा, आपको कुछ नहीं पता। आप फ्यूचर को कंट्रोल नहीं कर सकते, फ्यूचर को कंट्रोल भगवान श्री कृष्ण करते हैं और कोई फ्यूचर को कंट्रोल नहीं कर सकता। तो भगवान श्री कृष्ण बोल रहे हैं खुद आपसे कि सिर्फ प्रेजेंट में जियो, बाकी चिंता मत करो। चिंता करने का कोई कारण नहीं है, जो होना है वो तो होएगा। भगवान श्री कृष्ण को महाभारत एक एक चीज पता थी, अब वो बता देते, लेकिन उससे सब कुछ रुक जाता, सब कुछ बदल जाता। आप मुझे बताइए कि अगर मैं आपको एक ऑप्शन दूं कि आपको अपना फ्यूचर पता चल जाए, तो क्या आप फ्यूचर जानेंगे कि नहीं जानेंगे? बहुत लोग बोलेंगे जानेंगे, लेकिन बेकार है। अगर तुम फ्यूचर, तुमको पता चलेगा आगे क्या होने वाला है, तो कितनी बोरिंग लाइफ हो जाएगी। तुम खुद बताओ। एक तो डिप्रेस हो जाओगे कि यार प्रॉब्लम आती है, ये अच्छी चीजें भूल के तुम प्रॉब्लम्स में देखोगे। दूसरी चीज है खत्म, जो एक्साइटमेंट है ना वो सब खत्म हो जाएंगी। तो इसीलिए always live in the present.
तीसरा, स्माइल करते रहो। दोस्तों ये बहुत बड़ी पावर है। भगवान श्री कृष्ण हमेशा मुस्कुराते रहते थे। आपने देखा ना, उनको कोई कितना भी कुछ कह दे, आपको पता है ना, शिशुपाल को भगवान श्री कृष्ण ने ये बोला था, ये वरदान दिया था कि एट अ टाइम अगर सौ गालियां दे दो, एट अ टाइम, मतलब ऐसा नहीं है, शिशुपाल हमेशा रुक जाता था, हमेशा रुक जाता था, आ, मतलब सौ गाली नहीं देता था। उसको पता था सौ गाली के बाद भगवान श्री कृष्ण मेरा वध कर देंगे, लेकिन तब भी भगवान श्री कृष्ण मुस्कुराते रहते थे। आपको पता है ऐसा क्यों? अच्छा, शिशुपाल की कहानी थी। तो शिशुपाल ने जब सौ गालियां दी, भाई युधिष्ठिर का राज्य अभिषेक हो रहा था, सारे आ, सब जितने भी यहाँ पे राज्य हैं सबको बुलाया था, तो शिशुपाल भी गए। तो भगवान श्री कृष्ण को बहुत उल्टा सीधा उन्होंने बोला, बहुत सौ गाली पार कर गए, उनको पता भी नहीं चला। बस भगवान श्री कृष्ण ने अपना सुदर्शन चक्र निकाला, विद इन अ सेकेंड शट से उनका सर उड़ा दिया। तो भगवान श्री कृष्ण कोई कितना भी कह दे, बस स्माइल, कितनी भी प्रॉब्लम हो, आपको पता है साइकोलॉजिकली, साइकोलॉजिकली जब आप स्माइल करते हो, आप अपने ब्रेन को ये मैसेज देते हो कि everything is okay, and that actually works. क्यों वो इट वर्क्स? क्योंकि कितनी भी दिक्कत हो, खुश रहना, जब आपकी, आपके जो इंद्रियां हैं, आपका ब्रेन है ना, वो आपके मसल से कनेक्टेड है, तो it's smile is a gesture of happiness. तो भगवान, तो अपने आप दिमाग को लगता है कि हाँ सब कुछ ठीक है। आप खुद देखिए, आप कितने गुस्सा होइए, आप गुस्सा होइए, परेशान होइए, लेकिन जब भी आप गुस्सा हो या परेशान हो, बस स्माइल करके पांच सेकंड तक बस स्माइल करिए, आपकी सारी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। आपको लगेगा अरे सब बढ़िया है, और एकदम दिल से स्माइल करिए, तब तो और मजा आ जाएगा। सो ऑलवेज स्माइल। अपनी स्माइल से आप किसी को भी मोह सकते हैं और किसी का, किसी के गुस्से को भी शांत कर सकते हैं। महाभारत में से कई किस्से आते हैं, जब अर्जुन कभी फ्रस्ट्रेट हो जाते थे, कभी आ, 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 मतलब क्या कहते हैं, भीष्म पितामह कुछ ऐसा कर देते थे, लेकिन फिर भी श्री कृष्ण हमेशा स्माइल ही करते थे और वो अगला वाला सरेंडर कर देता था। फ्रेंडशिप को वैल्यू करना सीखें। सुदामा और भगवान श्री कृष्ण की दोस्ती, ये एक दुनिया का एग्जाम्पल है, दुनिया के लिए एग्जाम्पल है कि भगवान श्री कृष्ण, देखिए ये जो स्टोरीज है ना, ये आपको जीवन जीने का तरीका बताती है। फ्रेंडशिप को वैल्यू करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, स्पेशली वो जब आपके, जो आपके दुखों में साथ था, अगर आप उसको वैल्यू करते हैं तो इससे बड़ा, इससे अच्छी चीज कोई हो नहीं सकती। अक्सर जब हम, हम बहुत अच्छे फ्रेंडशिप फ्रेंड्स रहते हैं, कई बार, कई बार क्या होता है कि हम अपने दोस्तों के साथ, कुछ ऐसे दोस्त होते हैं, कुछ स्पेशल फ्रेंड्स होते हैं, उनके साथ काफी अच्छा चाइल्डहुड बिताते हैं, बचपन उनके साथ बीतता है। लेकिन जब हम बड़े होते हैं, जब हमारे पास समृद्धि आती है, तो उनको भूल जाते हैं, उनका फोन उठाना बंद कर देते हैं, उनको अच्छी ट्रीट नहीं करता। क्यों? क्योंकि वो हमसे छोटे हैं, हम बहुत आगे बढ़ गए।
लेकिन याद रखना कि तुम्हारे आगे बढ़ने में उस दोस्त का बहुत बड़ा हाथ था। बचपन में उसको तो, उसने तुमको तुम्हारा कितना साथ दिया, तुम्हारे सुख दुख में रहा। तो फ्रेंडशिप को वैल्यू करना बहुत ज्यादा जरूरी है। भगवान श्री कृष्ण राजा थे और सुदामा बहुत गरीब थे, लेकिन जब सुदामा श्री कृष्ण के पास गए तो नंगे पैर दौड़े चले आए कि सुदामा मेरा दोस्त आया है। तो वही बता रहे हैं कि फ्रेंडशिप, दोस्ती सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्ती एक ऐसा बंधन है दोस्तों कि आप पेरेंट्स से अपने कुछ शेयर नहीं करेंगे, दोस्तों से शेयर करेंगे। तो ऑलवेज वैल्यू योर फ्रेंडशिप। पांचवा लेसन, काम एंड कंपोज्ड। महाभारत में लोग मर रहे थे, चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे, श्री कृष्ण काम एंड कंपोज्ड थे। श्री कृष्ण जिसकी भी तरफ हो जाएंगे रुख उसकी तरफ मुड़ जाएगा। श्री कृष्ण ऐसे थे कि समझिए कि सारी की सारी योजना तो भगवान श्री कृष्ण ने बनाई। अगर वो चाहते बस एक सुदर्शन चक्र उठाते या अपनी फूंक से पूरे युद्ध का सब कुछ पलट सकते थे, पूरा निर्णय, पूरा परिणाम, मतलब परिणाम पूरा पलट सकते थे। लेकिन उन्होंने सिर्फ योजनाओं से चीजों को सही किया। अब इससे एक बहुत बड़ी सीख मिलती है। कोई कितना भी इंसान पावर, जैसे जो दुर्योधन था, उसके पास कितनी अक्षौहिणी सेना, सेना थी, श्री कृष्ण की भी सेना उसके पास थी, लेकिन उसके बावजूद वो जीता नहीं। पावर की कभी विजय नहीं होती है, हमेशा स्ट्रैटेजी, इंटेलिजेंस की विजय होती है। याद रखिएगा, अगर आप बुद्धि, अगर आपका बुद्धि, आपके पास कुछ ना हो, अगर आप सही से प्लानिंग कर रहे हैं तो आप इस जग को जीत लेंगे। तो भगवान श्री कृष्ण बताते हैं कि हर एक चीज में you should be calm and composed. जो स्थिर, जैसे गीता में भी बोला ना, जो स्थिर माइंड होता है, है ना, मैं थोड़ा सा इंग्लिश और हिंदी वर्ड्स में कंफ्यूज कर जाता हूं। जो स्थिर दिमाग होता है वो हर एक चीज को बहुत ही सावधानी से करता है, बहुत ही अच्छे से करता है। वो एक जो उत्तम पुरुष होता है वो बहुत खुशी में खुश भी नहीं होगा, बहुत दुख में दुखी भी नहीं होगा, एकदम शांत रहेगा, एकदम नदी की तरह। तो जब आप ऐसे करते हो, और नदी जो है वो हमेशा प्यास बुझाती रहती है, आप दूसरों की प्यास बुझाओगे और आप तो कभी प्यासे रहोगे ही नहीं। तो कितनी भी प्रॉब्लम आ जाए, जब आप शांत रहोगे, जब आप शांति से सोचोगे, तो आपको चीजें बहुत सही से दिखने लगेंगी। ये चीज है। उसके बाद भगवान श्री कृष्ण बताते हैं कि इंसान जो सोचता है, जो विश्वास करता है, वही बन जाता है। यह बहुत बड़ी बात है। आप जो सोच रहे हैं, देखिए, it is the law of attraction. कई बार आपने देखा होगा कि मेरी जिंदगी में प्रॉब्लम क्यों है, उन प्रॉब्लम्स को आप नहीं आमंत्रित किया है। आप जितने ज्यादा नेगेटिव होंगे, आपकी लाइफ उतनी ज्यादा नेगेटिव होती जाएगी। हमेशा पॉजिटिव इंटेंट रखिए, आप अच्छा सोचे, दूसरों के लिए अच्छा सोचे, ईर्ष्या ना पाले, द्वेष ना पाले। थोड़ी बहुत पंचायत चलती है, लेकिन किसी का बुरा ना चाहें, क्योंकि आप जो सोचेंगे, समझेंगे, वही बन जाएंगे। याद रखिएगा, आपकी लाइफ वैसी ही हो जाएगी।
सातवां, change is the law of world. हमेशा चेंजेस लाने चाहिए। देखिए, चेंज के लिए आप तैयार रहिए। सुख दुख जीवन का हिस्सा होता है, कभी सुख आएगा कभी दुख आएगा। ना सुख में बहुत खुश हुए ना दुख में बहुत परेशान हुए, एकदम बैलेंस्ड रहिए। एक समय में आप अरबपति बन जाएंगे और दूसरे ही समय आपके पास फूटी कौड़ी नहीं बचेगी। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। तो हमेशा चेंज होता रहता है और आपको इन चेंजेस को अडॉप्ट करना सीखना पड़ेगा, वरना प्रॉब्लम्स आपको ही फेस करनी पड़ेंगी। ओके, आठवां, जो आपको करना है वो करना पड़ेगा। याद रखिएगा, भगवान श्री कृष्ण बताते हैं कि इस दुनिया में सबसे बेकार काम होता है इनएक्शन। अक्सर हमको लगता है कि यार आज छुट्टी मिल जाए, बस छुट्टी मिल जाए, अच्छा लगता है जब काम करके आप छुट्टी लेते हैं, अच्छा लगता है। लेकिन मान लीजिए जब हमारी, याद रखिए, जब हमारी समर वेकेशन होती थी, समर वेकेशन में दो दिन बहुत अच्छा लगता था, उसके बाद बोरियत होने लगती थी कि यार अब क्या करें, कुछ कर बचा ही नहीं करने को। तो हमेशा अपनी ड्यूटी निभाइए और काम करते रहिए। कुछ लोग अपनी जिम्मेदारियों से दूर भागते हैं, अपने माता पिता का तिरस्कार करेंगे, पढ़ाई नहीं करेंगे सही से, दूसरों का बुरा चाहेंगे। ये भी एक आपकी ड्यूटी है कि आप दूसरों का अच्छा चाहें, ये भी आपकी ड्यूटी है। भाई इंसानी जीवन, इंसानी मनुष्य, इंसान के जीवन में जो आप अवतरित हुए हो, है ना, जो आप जन्म लिए हो, ये बहुत ही प्रेशियस है, इसको वेस्ट मत करिए। सीखने के लिए आप यहाँ पे आए हो, तो लोग सीखना नहीं चाहते हैं। ये इनएक्शन है, ठीक है, मतलब ये आपको नेगेटिव डायरेक्शन में ले जाता है या फिर कुछ नहीं करता है। इससे इंसान की ग्रोथ रुक जाती है और वो परेशान रहता है। अपनी जिम्मेदारी से कभी भी नहीं भागना चाहिए किसी को, और हमेशा काम करना चाहिए, क्योंकि जीवन का मतलब ही है काम करना। नौवां, वो सब चीज करिए जो आपको करना है, लेकिन ईगो के साथ नहीं, लस्ट के साथ नहीं, द्वेष के साथ नहीं, ईर्ष्या के साथ नहीं, लेकिन प्यार, कंपैशन, ह्यूमिलिटी और डिवोशन के साथ। जो भी करना है आप करिए। ओके, बहुत ज्यादा जरूरी है कि आप चीजों को सही करें, बहुत ज्यादा जरूरी है कि आप आगे बढ़ें, प्यार करें, लेकिन उसमें ईगो नहीं आना चाहिए। ईगो के कारण, लस्ट के कारण और एनवी, समझ लीजिए ईर्ष्या इस दुनिया की सबसे खतरनाक चीज है। ईर्ष्या आपको बर्बाद कर देगी। उसके पास ये सारी चीजें क्यों हैं? आप भी बहुत अमीर है, लेकिन अगर मान लीजिए वो भी अमीर है तो आप ये चाहेंगे उसके पास ये भी नहीं होना चाहिए। देखो, अपने में खुश रहना सीखो, याद रखना। अगर आपके पास प्यार है, भगवान खुद बता रहे हैं, आपके पास करुणा है, आप ह्यूमिलिटी है, डिवोशन है, तो आपको इस दुनिया में, संसार में कोई नहीं रोक सकता। आपका जन्म ही आगे बढ़ने के लिए हुआ है, कुछ महान काम करने के लिए हुआ है। लेकिन अगर आप में ईगो आ गया, लस्ट आ गई, एनवी आ गई, तो आपका पतन शुरू हो जाएगा। इसीलिए ये चीज, हर चीज करें, बट इन सबसे दूर रहें।
ईगो आएगी तो आपके रिलेशनशिप खराब होंगे, आप हर, आपको फियर होगा, आप गुस्से में रहेंगे, आप दूसरों से अच्छे से बात नहीं करेंगे, नुकसान आपका ही है, आपको छोड़ के लोग चले जाएंगे, किसी का कुछ नहीं जा रहा। लस्ट आएगा तो हर एक चीज में मतलब फिर वो डिजायर खत्म हो जाएगी आपके काम करने की, आप बहन, बहनों की और औरतों की इज्जत नहीं करेंगे, आप हर किसी को एक नजरिए से देखेंगे और आपकी पावर धीमे धीमे कम होती जाएगी। और ईर्ष्या तो सबसे डार्केस्ट एनर्जी है ही है, ये तो बहुत खराब है। ईर्ष्या इतनी खराब होती है कि क्या बताएं, वो सब कुछ बर्बाद कर देती है। तो इसीलिए always have love, compassion, humility and devotion. दसवां, ओहो सॉरी सॉरी, एक्चुअली एक स्लाइड मिस हो गई है, तो दसवां मैं आपको बता देता हूं। भगवान श्री कृष्ण जो बोलते थे, दसवां यह था कि जो दूसरों पर शक करता है उसको कभी खुशी नहीं मिलती। क्रोध मूर्खता को जन्म देता है, अफवाह से अक्ल का नाश और अक्ल के नाश से इंसान का नाश होता है। जब जो दूसरे इंसान को शक करता है, कुछ लोगों की आदत होती है हमेशा डाउट करने की, दूसरों के ऊपर डाउट करना, बस शक करना, कोई भी चीज हो शक करेंगे, विश्वास ही नहीं करेंगे, उसको कहीं पे खुशी नहीं मिलती। और जो गुस्सा है, मूर्ख लोग गुस्सा करते हैं, बताया ना कि काम रहना, कॉम्पोजिट बड़ा इंपॉर्टेंट है। जो पागल होते हैं वही गुस्सा करेंगे और गुस्से से इंसान का नाश होता है, ठीक है। तो ये दस चीजें थी। वैसे भगवान श्री कृष्ण को जब आप पढ़ेंगे तो आपकी जिंदगी बीत जाएगी, तभी भगवान श्री कृष्ण खत्म नहीं होंगे। ओ, इतनी सारी चीजें उनके ऊपर लिखी गई हैं। फिलहाल ये दस चीजें थी जो मैंने आपको बताई। तो जन्माष्टमी की आपको हार्दिक शुभकामनाएं। मंदिर जाइए, दर्शन करिए भगवान श्री कृष्ण का, आशीर्वाद लीजिए। मंदिर नहीं भी जा रहे तो घर पे ही हरे राम हरे कृष्ण बोलिए, खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.